कि उस समय अवैद हतियारों के बनने के समचार आते थे और अब इंटरमीजेट रेंज बैलेस्टिक मिजाईल उक्तर प्रदेश में डिफेंस कोरिडोर में बनने जा रही है कि इतना बड़ा नजारा बदनने के बाद भी जिनकी नजरे ही न हो उनको नजारा कैसे नजरा सकता है यह समझा जा सकता है आपने आदेश लिया कि सब लोग बैठे हम बैठे फिर इंस्पाइट अब डैट इप आर नाट ऑनरें बैठे भी नहीं तो सिर्फ अपना भाशन चलाते ही रहे कोन सुनने माला है अपका भाशन हम तो नहीं सुन रहे मैं बिलकुल आपको नियम भी बताऊंगी सर और आपने आप में कितने बड़े गर्व का विशय है मुझे याद है यह हमारी सरकार मोधी जी की सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश की छवी क्या बना के रखी गई सिनेमा क्या बनता था उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद लखनव सेंटरल तो सिरीज बनती थी मिर्जापूर तो ओंकारा में मेरट की गैंग वार तो बाबर फिल्म में कानपूर की गैंग वार तो company film में दिखाय जाता था कि जैसे कि मुंबई का सारा जो माफिया है वो पूरवी उत्तर प्रदेश से आ रहा है आप सोचिए उस समय अवैद हतियारों के बनने के समाचार आते थे और अब intermediate range ballistic missile उत्तर प्रदेश में डिफेंस कोरिडोर में बनने जा रही है इतना बड़ा नजारा बदलने के बाद भी जिनकी नजरे ही न हो उनको नजारा कैसे नजर आ सकता है ये समझा जा सकता है अभी बाशन के बिंदु क्रमांग 17 में राश्पदी महोधिया ने भारत के public sector banks के बारे में अपना विचार वेक्ट किया है जिसमें विशेश कर मैं सिर्फ तीम का उलेक करना चाहूँगा State Bank of India, Life Insurance Corporation of India और Hindustan Aronautics Limited ये तीनों इसलिए कि इनके बारे में केवल एक ज़ेड़ साल पहले बहुत वितंडावाद मचाया गया मातर एक ज़ेड़ साल पहले बहुत वितंडावाद मचाया गया कि SBI डूब रहा है, LIC डूब रहा है और Public Sector Banks नीचे जा रहे है राश्टपदी महोद्या ने बताया कि इस साल Public Sector Banks ने 140,000 करोड रुपए का मुनाफ़ा कमाया है जो आज तक कभी नहीं हुआ था पिछले क्वाटर में State Bank of India का मुनाफ़ा केवल एक तिमाही का 21,000 करोड रुपए है जो Private और Public Sector सारी कमपनियों में मिला के सबसे जादा है पहली बार SBI ने Reliance से भी जादा मुनाफ़ा कमा के दिखाया है LIC का पिछले क्वाटर का मुनाफ़ा 19,000 करोड रुपए है जो LIC का All Time High है और मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान Aeronautics Limited मानी L.O.P कुछ बोलना चाहता है सब Point of Order raise करने के लिए भी हम सरकार से इतना पूछना पढ़ता है तो ये बहुत दी undemocratic system मैं आपसे विननती करता हूँ प्रियांका चत्रुवेजी Point of Order raise की अब आपने आदेश दिया कि सब लुक बैठी हम बैठ गे फिर in spite of that if they are not honoring बैठे भी नहीं तो सिर्फ अपना भाशन चलाते ही रहें कोन सुनने माला है अपका भाशन हम तो नहीं सुन रहें आप अपने प्लेश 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 आप अपने आगरे किया अगरे आज सभी लोग अपनी स्यूट पर जाएं जब तक महीं गए थे आपने कहा मैं मौकशनों प्रेंट आप साब पिल प्रियां ते प्रियां केतना फैर्त के पॉंट फो आप टैकर किरें पॉंट быстрित छुरम टाह टरहां लगिए तुव bulb कलीफ डिथ सरे और से और टो तेंमेंग कंुझाष। ऑफिवागनि छ चेरिम exactamente पिर इन प्रोव बजर इन प्रोर्व औरॉ कि दूल प्रोवाइज इन ट्रॉद पर्वागनि प्रॉश पर्युक्त कि अवन कि अई प्रॉपले स्वेश्य हैं अविग जा इसी डिए यह रहीच दोस्थ ट्रॉट इंप एप्षा टॉपटन पोड़ सवापदी महोदे मेरा विचार ये था हमारे विपक्षीदल यदी हाउस ओर्डर में होता तो पॉइंट अफॉडर जादा उप्यूक तो ने जरा